पर मुझे लगता है कि तीनों चीजे से महलाओ वन्चित है क्योंकि उनको विध्या से ही वन्चित रखा discouragement यह ज्यादातर जो महलाओ की सिक्षा होनी चैए लड़कियों की सिक्षा होनी चैए वह पूजा कि जाती है पर उसी से उसको वन्चित रखा जाता है लड़कियों को महिलाओं को दूसरा जो है कि धन हम जब दिपावली में जब लोग पुझा करते हैं धनकी देवी लक्समी जी की पर धन लक्समी जो रहना चाहिए रखना चाहिए वो महिलाओं के पास उसका अधिकार ही नहीं है मतलब रखाई नहीं जाता है पूरा जो हमारी जो समाज व्यवस्ता है उसमें और तीसरा जो है कि महिला को हमेशा दुर्गा सक्ति का रूप होती है पर महिला कमजोर है तो उसी तरीके से उसको नापा जाता है मापा जाता है और उसी तरीके से उसकी पर पाबंधिया रखी ज जो है सक्ति सम्रिद्धी और सरश्वति मतलब सिक्षा की तीनों से महिलाएं वंचित रह जाती है अब लेकिन एजुकेशन के अंदर तो अब ऐसा नहीं है जब बाबा साब ने जब सम्विधान लिखा था तो जब विद्या बात करें विद्या की देवी लेकिन एजुकेशन जो हमारे बाबा साब ने बनाया है उसका अमलीकरण होना चाहे जिस तरीके से वह नहीं होता है क्यूंकि बाबा साब ने जब सम्विधान लिखा था तब यह बोला गया था कि सम proportion पूरी दुनिया में सबसे स्रेश्ठ है पर अगर उसको अमलीकरण करवाने वाले जो ताकात है जो लोग है जो वियवस्ता है अगर वो उसका अमलीकरण सही तरीके से नहीं कराएंगे तो मुझे लगता है कि उसका कोई माइना नहीं रहेगा और आज की जो जो मनुवादी जो ताकात है वो इसका जिस तरीके सम्वीधान में जो हमको संसोधन करवाया है और जिस तरीके से सम्वीधान में बोला गया है सवतंत्रता की बात की गई है और हमको फंडमेंटल मुल्बुद जो अधिकार दिये गए है उससे ही वंचित रह जाते हैं तो यही जादब जी जैसे अभी आपने देवियों की पूजा करने की बात की जब पूजा की बात आती है तो साइद यह दिवाली से पहले अपने कागज की मूर्थी ले आएंगे एक मटकी से ले आएंगे उससे की मेरे पती की आयू लंबी हो जाए क्या यह कैसी बनाया इस तरीके की पाट पूजा करने चाहिए मेरे हिसाब से अगर यह जो ब्रत है जिसमें बोला जाता है और मैं सरुकार रखते मुझे लगता है जहां तक यह जो प्रथा थी वो साइद वेश्टन यूपी के एक हिस्से में ज्यादा प्रचलीत थी पूर्विय यूपी वाला जो है बिहार जो है या दिल्ली में तो व पूजा की जाते मेरा सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर पती का आयू बढ़ाने का एक करवा चोत वाला जो व्रत रखते तो क्या हमारे सही मतलब जो लोग सरहत पर जो लड़ने वाले जो लोग है उसकी महिलाए क्या व्रत नहीं रखते है अगर वह होता तो वह बच जात और अगर यही चीज होती तो आज जितने एक्सिडेंट या जो भी जितने लोग मरते हैं वो नहीं मरते क्योंकि सब महिला यही व्रत करेगी तो यह हो जाए तो मुझे लगता है कि यह जो है मतलब पूरा एक एक जो माध्यम है जो वेपार करने का एक जो तरीका है जिसमें हर एक इंसान के मतलब अपनी दुकान चले वो चाहे पंडी थे या चाहे दुकान वाला है जो माल सामान वाला है वो इस चीज को बढ़ावा देके मतलब करता है और यह मुझे लगता इतना कोई वह है नहीं कि वह करने से पती के आयू बढ़ जाएगी ऐसा कुछ बात नही चाहिए देखो यह जो चीज है वो मुझे लगता है कि हर एक इंसान का अपना नीजी मामला है पर एजे मैं अपनी बात करूं तो मैं इन चीजों में विश्वास्त नहीं करती हूँ और मुझे लगता है कि एक जो है एक एक मेरे हिसाब से एक एक रीती है कूरीती है जिसको हम करके मतलब एक कूरी जो अंदिसरद्दा है या जो चीज है उसको बढ़ावा दे रहे है तो यह चीज मैं अपने पर्शनली तोर पर मतलब मैं इस बात को सरोकार नहीं रखती हूं देने वावे